रणदीप हुड्डा आजकल अपनी फ़िल्म वीर सावरकर को लेकर बहुत ज़्यादा चर्चा में आ गए हैं, लेकिन उनका जो body transformation है वो देखना बहुत ज़्यादा हर कोई सोच नहीं पाता कि ऐसे कैसे कर लेते हैं। लेकिन आज हम वो बेस्ट फिल्म्स लेकर आए हैं जिसमें उन्होंने अपने बॉडी का वेट कैसे चुटकियों में कम कर दिया और कैसे चुटकियों में 10-12 किलो गेन कर लिया।
स्वतंत्र वीर सावरकर। वीर सावरकर पर बनी इस फ़िल्म में रणदीप हुड्डा ने बतौर डायरेक्टर डेब्यू किया। साथ ही वो वीर सावरकर के किरदार भी निभा रहे हैं। किरदार के लिए परफेक्ट शेप में आने के लिए उन्होंने काफ़ी वज़न घटाया। उन्होंने बताया कि उन्होंने दामोदर सावरकर की तरह दिखने के लिए कुल 26 किलो वज़न घटाया। उन्होंने बताया कि वज़न कम करने के लिए रणदीप ने चार महीनों तक बस एक खजूर और एक ग्लास दूध पिया और साथ ही उन्होंने अपने सिर के बालों को भी उस जगह से शेव कर लिया जहां वीर सावरकर के बाल नहीं थे। sarabjeet. फ़िल्म sarabjeet के लिए भी रणदीप हुड्डा ने हैरान कर देने वाला ट्रांसफॉर्मेशन किया था। एक्टर ने महज 28 दिनों में अपना 18 किलो वज़न घटाया। वज़न कम करने के लिए रणदीप ने अपनी डाइट से कैलोरी और कार्बोहाइड्रेट्स वाले फूड पूरी तरह से हटा दिए थे। inspector avinash. Randeep Hooda ने किरदारों की तरह दिखने के लिए सिर्फ वज़न घटाया ही नहीं है बल्कि वज़न बढ़ाया भी है। उनकी हालिया release web series inspector Avinash में उन्होंने 18 किलो वज़न बढ़ाया ताकि वो एक टिपिकल यूपी के पुलिस वाले की तरह लगे। Battle of Saragarhi. Film battle of Saragarhi के लिए रणदीप हुड्डा ने सिगरेट पीने तक छोड़ दिया था। फिल्म के लिए उन्होंने अपने बाल भी सिखों की तरह लंबे किए। यहाँ तक कि उन्होंने मन्नत मांगी थी कि जब तक फिल्म अपने अंजाम तक नहीं पहुंच जाती तब तक वो अपने केश नहीं कटवाएंगे, मगर फिल्म रिलीज नहीं हो पाई। तीन साल तक इंतजार करने के बाद रणदीप हुड्डा ने गुरु ग्रंथ साहिब से माफ़ी मांगकर अपने बाल कटवा लिए। दो लफ्ज़ों की कहानी। फिल्म sarabjeet ने रणदीप हुड्डा ने अपने वज़न काफ़ी कम कर लिया था, मगर उसके बाद उन्होंने दो लफ्ज़ों की कहानी की शूटिंग शुरू की। इसके लिए उन्हें वापस से वज़न बढ़ाना था। एक्टर ने अपने ट्वीट के जरिए बताया कि, कि sarabjeet में वो पिचासी किलो के हो गए थे और दो लफ्ज़ों की कहानी में उन्होंने वापस से सत्तावन किलो के हो गए।
तो देखा आप लोगों ने, ये थी वो फिल्म्स जिसमें रणदीप हुड्डा ने अपना वेट घटाया और बढ़ाया, लेकिन उनकी दमदार एक्टिंग के हम सब दीवाने हैं। आपको रणदीप हुड्डा कैसे लगते हैं वो हमें कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें और जाने से पहले वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।